हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को Raje study में। आज हम लोग भूगोल के फर्स्ट अध्याय का ही नेक्स्ट क्वेश्चन देखने वाले हैं, जो कि रॉ पार्ट का है। इसमें आप मात्र दो क्वेश्चन बचा हुआ है, एक लॉन्ग क्वेश्चन है और एक शॉर्ट क्वेश्चन है। तो ये दोनों को देख लेंगे, इसके बाद हम दूसरा इकाई शुरू करेंगे। तो आज का मेरा क्वेश्चन है कि मोनाजाइट मोनाजाइट भारत में कहाँ उपलब्ध है? तो पहले हम लोग ये जानेंगे कि मोनाजाइट होता क्या है, उसके बाद हम लोग जानने का कोशिश करेंगे कि यह भारत में किस किस राज्य में कहाँ कहाँ यह उपस्थित है, कहाँ कहाँ प्रेजेंट है। तो ये जानते हैं हम लोग पहले कि मोनाजाइट होता क्या है। इससे पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, और सुबह में मॉर्निंग में आप लोगों के लिए नौ बजे ऑब्जेक्टिव का भी सीरीज आता है, वो भी ज़रूर देखिए, क्योंकि ऑब्जेक्टिव आपके लिए बहुत ही मार्किंग स्कोरिंग स्कोरिंग हो गया है, क्योंकि उसमें फिफ्टी परसेंट कर दिया है, आधा मार्क आपको किससे मिलेगा, ऑब्जेक्टिव से ही मिलने वाला है। तो चलिए देखते हैं मोनाजाइट क्या होता है। मोनाजाइट एक लाल खाकी रंग का क्या होता है, फॉस्फेट खनिज होता है। फॉस्फेट का एक खनिज है जो छोटे छोटे क्रिस्टल के फॉर्म में, छोटे छोटे टुकड़े दाने के फॉर्म में उपलब्ध रहता है। जो कहाँ होता है कि जैसे कि रेत भरा है उस पर रहता है, या मिट्टी के मिट्टी में मिला हुआ रहता है, या पत्थरों के टुकड़ों के बीच में पाया जाता है। या मोनाजाइट क्या है कि मोनाजाइट थेरियम और सेरियम जैसे एक दुर्लभ तत्व का क्या है, मिश्रण है, जो बहुत ही मतलब कम पाया जाता है, बहुत ही दुर्लभ है, मतलब यानी कि बहुत ज़्यादा मात्रा में नहीं पाया जाता है, बहुत मुश्किल से यह मिलता है। और इसका उपयोग क्या क्या होता है कि यह इसका उपयोग निर्माण कार्य में, ढलाई आदि के काम में इसका उपयोग किया जाता है। तो ये तो हम लोग ये जाने कि इसके बारे में क्या होता है मोनाजाइट, लेकिन मेरा क्वेश्चन ये है कि भारत में कहाँ पाया जाता है। तो अब हम टू द पॉइंट चलते हैं कि मोनाजाइट भारत में कहाँ पाया जाता है। मोनाजाइट भारत के केरल राज्य में प्रचुरता से उपलब्ध है, मतलब सबसे अधिक यदि भारत में पाया जाता है कहीं मोनाजाइट तो वो कहाँ पाया जाता है, केरल में। प्रचुरता मतलब होता है कि अधिक, अत्यधिक मात्रा में। तो सबसे अधिक कहाँ पाया जाता है, मोनाजाइट भारत के केरल राज्य में प्रचुरता से उपलब्ध है। केरल के अलावा, उसके अलावा भी दूसरे राज्य, दूसरे स्टेट में भी उपस्थित है, मतलब अवेलेबल है, यानी कि यहाँ पे अधिक मात्रा में, लेकिन कम से कम मात्रा में तो दूसरी जगह भी होगा ही होगा। तो देखते हैं कहाँ कहाँ है। केरल के अलावा यह तमिलनाडु, उसके बाद है आंध्र प्रदेश, उड़ीसा आदि तटीय तटीय राज्यों में भी पाए जाते हैं। तटीय मतलब क्या, समुद्र के किनारे जो बसा हुआ राज्य है उसके में वहाँ पे क्या होता है कि ये सब पाए जाते हैं। मतलब उसके अलावा तीन तीन और राज्यों, चार और राज्यों में पाए जाते हैं। तमिलनाडु हो गया, आंध्र प्रदेश और उड़ीसा राज्यों में ये पाए जाते हैं।
तो देखते हैं कि मोनाजाइट मोनाजाइट में 50 से 80 प्रतिशत तक यूरेनियम मिल जाता है। मतलब इसमें क्या होता है कि 50 से 80 प्रतिशत तक क्या रहता है, यूरेनियम मिला होता है। और आपको पता होना चाहिए कि यूरेनियम पूरा विश्व के लिए एक वरदान है। मतलब यूरेनियम बहुत ही दुर्लभ मतलब तत्व है, वो बहुत कम मात्रा में पाया जाता है, मतलब बहुत ज़्यादा मिलते नहीं और बहुत ही मजबूत होते हैं। फिल्म वगैरह में आप देखते होंगे कि जैसे कुछ संदूक वगैरह या कुछ लॉकर वगैरह तोड़ना रहता है और नहीं टूटता है तो वो किसका रहता है, यूरेनियम का ही अक्सर बनाए होते हैं, जो कि मतलब विस्फोटक पदार्थ से भी जल्दी नहीं टूटते हैं। ये बहुत ही मजबूत होता है, जो कि भारत में यदि पाया जाता है तो समझ लीजिए क्या है कि भारत के लिए इसे वरदान ही कहा जाता कहा जा सकता है। तो वही कहा गया है कि मोनाजाइट में 50 से 80 प्रतिशत तक यूरेनियम मिल जाता है, यानी कि उसमें यूरेनियम मोनाजाइट में यानी कि आधा से ज़्यादा मात्रा में क्या होता है, यूरेनियम ही प्राप्त हो जाता है, यानी कि उसमें यूरेनियम मिला हुआ होता है, जो क्या है कि भारत के लिए क्या है, एक वरदान है। मतलब यूरेनियम का यूज बहुत ही बहुत ऐसे चीज़ों में किया जाता है, मिसाइल सब में भी किया जाता है, यानी कि लॉकर बनाने में भी किया जाता है, बहुत सारे चीज़ों में, मतलब यानी कि कठोर चीज़ बनाने में जो सुरक्षित रख सके उसके लिए मतलब इसका यूरेनियम का उपयोग किया जाता है, जो कि बहुत ही कठोर पदार्थ होते हैं। तो इसीलिए इसको क्या कहा गया है, मोनाजाइट को भारत के लिए वरदान कहा गया। कल हम लोग देखेंगे कि ताप शक्ति क्यों सामान्य संसाधन है, इसके बारे में हम लोग कल देखेंगे। हम लोग ये दोनों क्वेश्चन के अटैच करके देखेंगे, ताप शक्ति क्यों सामान्य संसाधन है, और इसके बाद हम ये वो भी शॉर्ट क्वेश्चन है, उसके बाद इस शॉर्ट क्वेश्चन को भी दोनों के अटैच करके ही देखेंगे, दोनों के एक साथ। परमाणु शक्ति किन किन खनिजों से प्राप्त होता है, दोनों मिलता जुलता क्वेश्चन है, इसलिए दोनों को एक साथ देखेंगे। और इसके बाद एक तीन ही क्वेश्चन बचा हुआ है, इसके बाद ये खत्म हो जाएगा, तो इसके बाद सेकेंड इकाई कृषि के बारे में देखेंगे। इसके बाद हमारा छोटा छोटा टॉपिक है, तो मतलब भूगोल ज्योग्राफी भी मेरा एंड हो ही जाएगा। और आप लोग ऑब्जेक्टिव का सीरीज ज़रूर देखें, क्योंकि ऑब्जेक्टिव आपके लिए बहुत ही यूजिंग है, स्कोरिंग है, इसलिए आप लोग उसे ज़रूर देखें। Thank you for watching, thank you.